तय समय के अनुसार IPL की retention list 30 नवंबर को जारी कर दी गई, जहां लीग के 15वें सीजन के लिए कुल 27 खिलाड़ियों को रिटेन कर लिया गया है, जहां ज्यादातर फ्रेंचाइजी मेन प्लेयर्स को अपने साथ रखने में कामयाब रही हैं। वहीं कुछ ऐसे भी स्टार थे जिन्होंने अपनी टीमों से किनारा करके ऑक्शन में जाने का फैसला किया है। लेकिन इन सभी के अलावा फ्रेंचाइजी के जिस फैसले ने सभी का ध्यान अपनी ओर खींचा और जिसे देखकर क्रिकेट दिग्गजों ने भी उनके फैसले की जमकर सराहना की, वो था IPL 2022 से पहले टीमों द्वारा उनके अनकैप्ड भारतीय खिलाड़ियों पर भरोसा बनाए रखना, क्योंकि कुल 27 रिटेन खिलाड़ियों में से 4 ऐसे नाम भी थे जिन्हें इस लीग में उनके द्वारा किए गए शानदार प्रदर्शन का इनाम मिला है। तो चलिए दोस्तों, हम आपको बताते हैं कौन है वो 4 अनकैप्ड खिलाड़ी जिन्हें भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व करने का तो अभी मौका नहीं मिला है, लेकिन वो आने वाले IPL season में अपनी टीम के अहम खिलाड़ी के तौर पर मैदान में उतरेंगे। IPL एक ऐसा मंच है जहां प्रतिभा को पहचान मिलता है और हर सीजन इस लीग में किए गए शानदार प्रदर्शन के दम पर कई युवा खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी अपनी अपनी टीमों के लिए खेले जाते हैं, जिसमें हर फ्रेंचाइजी अपनी अपनी टीमों में कुछ युवा खिलाड़ियों पर दांव लगाती है जिन्हें वो भविष्य के लिए एक बेहतर खिलाड़ी के रूप में देखती है, या फिर वो खिलाड़ी उस टीम का अहम हिस्सा बन जाते हैं जिनके परफॉर्मेंस में एक कंसिस्टेंसी देखी जाती है। IPL 2022 में होने वाले मेगा ऑक्शन से पहले कई फ्रेंचाइजी ने युवा खिलाड़ियों पर अपना भरोसा बनाए रखा है और रिटेंशन में ही उन्हें नियमों के मुताबिक 4 करोड़ की रकम देकर न केवल आने वाले IPL auction के लिए अपने पर्स में से ज्यादा राशि कटने से बचा लिया है, बल्कि खिलाड़ियों का मनोबल दोगुना बढ़ा दिया है। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं कौन से IPL team ने किस अनकैप्ड खिलाड़ियों को शामिल करके समझदारी भरा फैसला ले लिया है। इस लिस्ट में सबसे पहला नाम सनराइजर्स हैदराबाद का है, जिन्होंने अगले सीजन के लिए अपनी टीम में 2 युवा खिलाड़ियों अब्दुल समद और उमरान मलिक को शामिल कर लिया है। बता दें दोनों ही जम्मू कश्मीर के लिए खेलते हैं, जहां समद को SRH ने IPL 2020 की नीलामी में खरीद कर अपनी टीम में शामिल किया था। हालांकि समद पिछले दोनों सीजन में खेले गए मैचों में प्रभाव डालने में कामयाब नहीं रहे हैं, लेकिन जम्मू कश्मीर के लिए खेलते हुए दाएं हाथ के खिलाड़ी ने काफी नाम कमाया है। वहीं उमरान मलिक इसी सीजन नटराजन के रिप्लेसमेंट के रूप में टीम में शामिल हुए थे और दाएं हाथ के तेज गेंदबाज मलिक हैदराबाद की retention list में जम्मू कश्मीर से आने वाले दूसरे खिलाड़ी हैं। पिछले सीजन RCB के खिलाफ एक ही मैच में लगातार 5 गेंद 150 किलोमीटर प्रति आवर की ज्यादा गति से गेंद डालकर अचानक से सुर्खियों में आए थे और भारतीय क्रिकेट में भी एक बड़े प्रोस्पेक्ट के तौर पर देखे जा रहे हैं। इसीलिए IPL 2022 में मेगा ऑक्शन से पहले SRH ने उन्हें 4 करोड़ रुपए में रिटर्न कर लिया है। पहले सीजन की विजेता राजस्थान रॉयल्स ने भी 19 वर्षीय सलामी बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल के पिछले सीजन में किए गए शानदार प्रदर्शन को देखते हुए उन्हें अपने साथ रखने का फैसला किया है। बता दें 2020 के अंडर 19 वर्ल्ड कप में शानदार प्रदर्शन उन्होंने किया था और प्लेयर ऑफ the tournament भी रहे थे, जिसके बाद रॉयल्स ने उसी सीजन के ऑक्शन में 2.4 करोड़ रुपए में खरीदा था और अब उनके उज्जवल भविष्य को देखते हुए अगले सीजन के लिए उन्हें रिटर्न किया है। जबकि पिछले सीजन बड़े नाम होने के बावजूद प्लेऑफ तक न पहुंचने वाली पंजाब किंग्स की टीम ने भी दिग्गज खिलाड़ियों को छोड़कर युवा अर्शदीप सिंह पर भरोसा जताया है, जिसके बाद 22 वर्षीय दाएं हाथ का ये मीडियम तेज गेंदबाज अगले सीजन के लिए पंजाब किंग्स के साथ ही बना रहेगा, जहां 2018 में अंडर 19 वर्ल्ड कप के लिए उन्हें भारतीय टीम में शामिल किया गया था और 2019 के पहले पंजाब किंग्स ने उन्हें ऑक्शन में खरीद लिया था और उसी सीजन वो टीम के लिए दूसरे सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज भी रहे थे। हालांकि अभी तक टीम इंडिया के लिए खेलने का उनका सपना पूरा नहीं हो सका है, लेकिन जून 2021 में वो बतौर नेट बॉलर भारतीय टीम के साथ श्रीलंका के दौरे पर गए थे। ऐसे में पंजाब किंग्स का अर्शदीप को रिटेन करना काफी समझदारी भरा फैसला लग रहा है। तो दोस्तों, आपके हिसाब से कौन से और भारतीय युवा खिलाड़ियों को रिटेन किया जाना चाहिए था? अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और क्रिकेट से जुड़ी ऐसे ही शानदार वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube channel Cricket in India को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही हो तो उसे लाइक करिए, शेयर करिए और बेल आइकन को भी जरूर दबा दें।